पुष्य सिद्धे नक्षत्रे सिद्ध्यन्ति आस्मिन् सर्वाणि कार्याणि सिद्ध्य पुष्यन्ति अस्मिन् सर्वाणि कार्याणि यति पुष्य। अर्थात पुष्य नक्षत्र में किए गए सभी कार्य पुष्टिदायक, सर्वार्थ सिद्धि होते हैं और निश्चय ही फलीभूत होते हैं। आश्चर्य की बात तो यह है कि अगर आप प्रयत्न करें तो इस समय आपको वह भी मिल सकता है जो आपके भाग्य में नहीं है। दोस्तों, अगर आपको कोई ऐसा समय मिल जाए जिसमें आप जो मंत्र या साधना एक बार करें और उसका प्रभाव आपको कई लाख गुना मिले तो कैसा हो। दोस्तों, यह एक ऐसा समय है जो किसी भी कार्य के प्रभाव को स्थिर कर देता है और आपके द्वारा किए गए कार्य को हमेशा के लिए सिद्ध और सफल कर देता है। वास्तव में यह एक ऐसा समय है जो आपके किसी भी तरह के कार्य और साधना, मंत्र जाप को हमेशा के लिए सिद्ध और सफल कर देता है। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसे नक्षत्र के बारे में बताने जा रहा हूं जिसमें किया गया प्रत्येक कार्य, मंत्र जाप सिद्ध तो होता ही है और उसमें आपको अमृत तुल्य सफलता जरूर मिलती है। हर साल में एक नक्षत्र ऐसा आता है जिसे ब्रह्मांड की कोई भी शक्ति काट नहीं सकती। उस नक्षत्र में आप जो भी मंत्र साधना करते हैं वह अमृत तुल्य हो जाती है, जिसका असर आपको जन्मांतर तक मिलता है। और वह नक्षत्र है पुष्य नक्षत्र। इस पुष्य नक्षत्र को तिष्य नक्षत्र भी कहा जाता है। तिष्य शब्द का अर्थ होता है शुभ होना है। पुष्य नक्षत्र के स्वामी शनि देव हैं और अधिदाष्टा बृहस्पति देव है। शनि के प्रभाव से इस नक्षत्र का स्वभाव स्थायी और लंबे समय तक होता है, इसलिए इस पुष्य नक्षत्र में किया गया मंत्र जाप और दान शनि के प्रभाव के कारण स्थायी रूप से बना रहता है और बृहस्पति देव के कारण वह समृद्धिदायी होता है। पुष्य नक्षत्र में किए गए काम दोष मुक्त होते हैं। इतना ही नहीं, इस नक्षत्र में जो मनुष्य भी जन्म लेता है उसके कई दोष स्वतः ही समाप्त हो जाते हैं और वह व्यक्ति चारों ओर प्रसिद्धि पाता है। इस नक्षत्र में जन्म लेने वाले व्यक्ति पर तंत्र मंत्र जादू टोने जैसी क्रियाओं का कोई प्रभाव नहीं होता। पुष्य नक्षत्र को फूल की तरह खिलने वाला नक्षत्र माना जाता है और एक ताजे खिले हुए पुष्प की भांति पुष्य नक्षत्र के दौरान जो तरंगे निकलती हैं, जो वाइब्रेशन निकलती है, वह आपके कार्य को सफलता की ओर आकर्षित करती है। हमारे वैदिक शास्त्र के अनुसार प्राचीन वैदिक शास्त्र में सत्ताईस नक्षत्रों का विवरण है। इन सत्ताईस नक्षत्रों को दक्ष प्रजापति की पुत्रियां माना गया है और इन नक्षत्रों में पुष्य नक्षत्र को अति शुभ माना गया है। यह नक्षत्रों का राजा है। पुष्य का अर्थ है पोषण करना या पोषण करने वाला। पुष्य ऊर्जा शक्ति प्रदान करने वाला नक्षत्र है। ये नक्षत्र सौभाग्य, समृद्धि और सुख के साथ पोषण करने वाला माना गया है। पुष्य नक्षत्र के दौरान चंद्रमा कर्क राशि में स्थित होता है और चंद्रमा बारह राशि में से एकमात्र कर्क राशि का स्वामी है और चंद्रमा को ही धन का देवता माना जाता है। इसीलिए पुष्य नक्षत्र को धन के लिए अत्यंत शुभ माना गया है। पुष्य नक्षत्र रविवार या गुरुवार को पड़े तो यह बेहद ही शुभदायक माना जाता है और इस शुभ संयोग को रवि पुष्य और गुरु पुष्य कहा जाता है।
इस बार यह पुष्य नक्षत्र दिवाली से पहले चौबीस अक्टूबर दो हज़ार चौबीस बृहस्पतिवार के दिन होगा और यह गुरु पुष्य नक्षत्र कहलाएगा। इसी दिन अमृत और सर्वार्थ सिद्धि योग भी है। दोस्तों, मैंने आपको इस पुष्य नक्षत्र के बारे में इसलिए जानकारी दी है क्योंकि आपको मैंने लास्ट वीडियो में कुछ shabar mantra बताए थे, जिन्हें अगर आप इस दिन कर लेते हैं तो वह मंत्र हमेशा के लिए सिद्ध हो जाएंगे और आपको ऐसा अवसर पता नहीं फिर कब मिलेगा। इसलिए अगर आप इस दिन कोई भी मंत्र जाप करते हैं तो वह आपके भाग्य और समय दोनों को बदल सकता है। आपकी जो विश है उसी के अकॉर्डिंग आप मंत्र का चयन कर सकते हैं और अपनी इच्छा को पूरी कर सकते हैं। मुझे लगा कि यह जानकारी आपके बहुत काम आएगी, इसीलिए मैंने इस पर एक छोटी सी वीडियो बनाने के लिए सोचा। ऐसा नहीं है कि आप पुष्य नक्षत्र में ही मंत्र करें, आप मंत्र दिवाली पर भी कर सकते हैं, लेकिन अच्छा ये रहेगा कि आप उस दिन कोई दूसरा मंत्र सिद्ध कर सकते हैं। मतलब यह है कि यह आपके लिए एक गोल्डन चांस है जिससे आपकी बहुत सी इच्छा पूरी हो सकती है। पुष्य नक्षत्र चौबीस तारीख के दिन सुबह छह बजे से लेकर पच्चीस तारीख के सुबह सात बजे तक रहेगा और आपको चौबीस तारीख की रात को ही नौ बजे के बाद आप किसी भी मंत्र का जाप करना शुरू कर सकते हैं। आपको उसी विधि से करना है जैसे कि आपको वीडियो में बताया गया है। आने वाली नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण मंत्रों को लेकर आने वाला हूँ जो आपके सभी मनोरथ को सिद्ध करने में आपकी हेल्प करेगी और आप उनमें से किसी भी मंत्र का चयन करके पुष्य नक्षत्र और दिवाली पर उन मंत्र को सिद्ध कर सकते हैं। आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी। यहाँ तक साथ देने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। हर हर महादेव।